दोस्तों, आजकल हमारे देश में कौन क्या खाएगा, क्या पहनेगा, क्या पिएगा, कैसे कपड़े पहने जाएंगे, ये सब कुछ तथा कथित धर्म के ठेकेदार डिसाइड करने के लिए बड़े उतावले रहते हैं, उतारू रहते हैं कि कौन क्या खाएगा, किसके घर में क्या पकेगा। मुसलमान है तो वो जरूर पक्के से मांस मांसाहारी ही होगा, तो ये डिसाइड हम करेंगे। झंडा लेकर धर्म का दौड़ पड़ते हैं तथाकथित संगठन के लोग कि हम ही हैं सर्वोपरि, हमसे ऊपर कोई नहीं। किस तरीके से मार काट, लिंचिंग और तो और हत्याएं तक हो गई है दोस्तों ऐसे कारनामों की वजह से कि कैसे ना पुलिस प्रशासन का खौफ, ना कानून का खौफ, सीधे ये धर्म के ठेकेदार बनकर रोड पर चल रहे राहियों को पीट देते थे शक के आधार पर। क्यों भाई, इनको शक हुआ तो इस वजह से ये पीट दिए। लेकिन अब इस पूरे मामले पर किस तरीके से Supreme Court ने इन धर्म के ठेकेदारों पर जो ये उतावले हो रहे थे, शक के आधार पर लोगों को पीट रहे थे, मार रहे थे, बेगुनाहों का खून बहा रहे थे, अब Supreme Court ने इन पर लगाम लगा दी है। जी हाँ दोस्तों, इस पूरे खबर में बताएंगे कि Supreme Court ने इन तथाकथित धर्म के रक्षकों को किस तरीके से अकल ठिकाने लगाने वाली जो बातें कही है, उससे साफ तौर पर इनको पता चल जाएगा कि Supreme Court भी कैसे देश में लोकतंत्र को बचाने के लिए आगे आए हुए हैं। जी हाँ दोस्तों, Supreme Court ने एक ऐसा बयान दिया है जो जानवरों के नाम पर वो हंगामा करते थे, शोर शराबा करते थे, मारपीट करते थे, हत्याएं करते थे शक के आधार पर, तो उन सब को जिस तरीके का इन्होंने पेशा बना रखा था कि किसी को भी पकड़ो, किसी को भी शक के आधार पर पीट दिया, मार दिया, दाढ़ी नोच लिया, टोपी खींच दिया, जय श्री राम के नारे लगा दिए, इन तथाकथित संगठनों पर अब Supreme Court ने जबरदस्त तरीके से प्रहार किया है। अब उन तमाम लोगों के लिए बुरी खबर साबित हो सकती है, क्योंकि Supreme Court ने एक ऐसा बयान देते हुए इनके याचिका को खारिज कर दिया है जिससे तमाम जो तथाकथित संगठन है वो जरूर सन्नाटे में चले गए होंगे। हाल ही में दोस्तों Supreme Court में मांस के सेवन पर प्रतिबंध लगाने की मांग वाली जनहित याचिका दाखिल की गई थी कि जो मांस का सेवन करते हैं उन पर एक जनहित याचिका दाखिल की गई थी कि इनको जो मांस खाते हैं उस पर बैन लगा दिया जाना चाहिए, वो मांस नहीं खाएंगे। याचिका में जानवर की हत्या पर रोक लगाने और लोगों को लैब जनरेट मीट पर स्विच करने का निर्देश देने की मांग की गई थी। ये याचिका इसी आधार पर थी कि जो मांसाहारी है उनका मांस पर प्रतिबंध लगा दिया जाए और वो मांस ना खाए, और जो वो लैब वाला कुछ जो जिस प्रोसेस से मांस बनता है उस मांस पर वो स्विच कर दे। लेकिन Supreme Court ने याचिका पर सुनवाई करने से साफ तौर पर इनकार किया और इनकार कर, करने के बाद भी दोस्तों उन्होंने सीधे तौर पर चेतावनी दी और कहा कि देश में बड़ी आबादी को देखते हुए मांस के सेवन पर प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है। हम ऐसी याचिका पर पहली बात तो सुनवाई करेंगे नहीं और फिर जिस तरीके से आप मांस के सेवन पर प्रतिबंध लगाने वाली याचिका लेकर आए हैं, इसमें देश की एक बड़ी तादाद है, बड़ी आबादी है जो मांस का सेवन करता है, तो हम उस याचिका पर कैसे प्रति जो है सुनवाई करें और प्रतिबंध लगा दें? ये नाइंसाफी होगा जो लोग मांसाहारी हैं उसके साथ। दोस्तों, आपको बता दें कि जस्टिस के एम जोसेफ और जस्टिस बीवी नागारत्नम की डिवीजन ने कहा कि खाने के लिए जानवरों की हत्या कानून के तहत स्वीकार्य है, ऐसे में इस पर रोक लगाया नहीं जा सकता है। इस मामले पर सुनवाई करते हुए जस्टिस के एम जोसेफ ने कहा कि कानून स्वयं खाने के लिए जानवरों की हत्या की अनुमति देता है, तो कानून के विपरीत कोई पॉलिसी कैसे हो सकती है। जस्टिस के एम जोसेफ ने आगे अपने बयान में यह भी कहा कि याचिका के मुताबिक जानवरों के प्रति कोई क्रूरता नहीं होनी चाहिए, लेकिन कानून में ये पशु क्रूरता निवारण अधिनियम के तहत आता है। इस अधिनियम की धारा 11 यानी कि खाने के लिए जानवरों को मारने की अनुमति दी जाती है। ऐसे में हम कानून और संविधान को कैसे ताक पर रख सकते हैं? आप कोर्ट से क्या पूछ रहे हो? क्या सरकार ऐसी नीति बना सकती है जो मौजूदा कानून के विपरीत हो? जस्टिस नागारत्नम ने देश में बड़ी आबादी को देखते हुए मांस के सेवन पर प्रतिबंध नहीं लगाने से साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम ऐसे चीजों पर प्रतिबंध नहीं लगाएंगे और इस याचिका को भी हम खारिज करते हैं। और उन्होंने कहा कि कानून मांस खाने के लिए अनुमति देता है, तो हम कौन होते हैं इस पर बैन लगाने वाले और इस याचिका को सुनवाई करने वाले। कोर्ट ने याचिकाकर्ता से पूछा कि आपने भारतीय संविधान के आर्टिकल 32 के तहत याचिका क्यों दायर की है, किसके मौलिक अधिकार प्रभावित हुए हैं। इसके साथ ही कोर्ट ने याचिका पर सुनवाई करने से साफ इनकार किया और याचिकाकर्ता को याचिका वापस लेने को कहा। तो देखा दोस्तों किस तरीके से Supreme Court ने भी इस बात को माना और देखा कि कितनी जो देश में बड़ी आबादी है वो मांसाहारी है और कौन क्या खाएगा, ये कोई याचिका पर डिसाइड नहीं की जाएगी कि किसी ने याचिका दाखिल कर दी कि फलाने ने ये कपड़ा पहना है तो हम इस कपड़े पर आपत्ति जताते हैं और ये याचिका दाखिल कर दी कर दी जा, जा रही है। ऐसी सैकड़ों याचिका लेकर आजकल लोग जो है Supreme Court की तरफ चले जाते हैं, लेकिन Supreme Court ने बड़े ही शांतिपूर्ण तरीके से, बहुत ही अच्छे से और सटीक लहजे में जिस तरीके की बातें कही है वो चारों तरफ चर्चा का विषय है और खासकर उन नफरती लोगों पर, नफरती चिंटुओं पर जबरदस्त तरीके का प्रहार है जो खाली पीली में अपना टाइम वेस्ट करते थे और लोगों को उकसाने का काम करते थे, लोगों को पीटने का काम करते थे और कहते थे कि हम रक्षक हैं, हम तथाकथित रक्षक जो बनकर जो नए नए आजकल निकलते हैं उन पर खासकर लगाम लगाने की जो है ये याचिका खारिज करते हुए नजर आ रही है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।